हेलो फ्रेंड्स, आज हमने आप लोग के सामने फाइव पिन वाला three socket and three switch वाला Extension Board का कनेक्शन डिटेल्स का एक वीडियो लाया है। आप लोग सभी को शायद ये Extension Board के बारे में पता है, सभी ने ज़िंदगी में कभी ना कभी ये Extension Board यूज़ किया है। ये ऊपर का अर्थिंग का पॉइंट, नीचे में फेज एंड न्यूट्रल का पॉइंट है। अब देखिए ऊपर में ये अर्थिंग का पॉइंट और नीचे में फेज एंड न्यूट्रल का पॉइंट। इसको हम आज कनेक्ट करेगा और इस कैसे कनेक्शन किया जाता है आप आपको डिटेल्स में बताएगा। ये जो टूल्स है ये आपको चाहिए, ये वायर कटर है, इससे आप वायर का ऊपर का जो प्लास्टिक है वो हटा सकते हैं, वायर काट भी सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा टूल्स होगा तो आप यूज़ कीजिए, नहीं तो दूसरा चाकू वगैरह भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये तो ये जो स्क्रू ड्राइवर का बॉक्स है, यहाँ में आपका टेस्टर वगैरह भी होता है, आप स्क्रू ड्राइवर के हिसाब से, टेस्टर के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं। और ये वायर हमने पहले से काट के रखा था, इसमें वो जोड़ने के लिए चाहिए, ऐसे आपको काट के रख, काट लीजिए वायर। या अर्थिंग का पॉइंट में पहले हमने कनेक्ट करेगा। बीच का जो पॉइंट होता है ये मिडिल का, पहले इसमें कनेक्ट करेगा क्योंकि ये कॉमन पॉइंट है, इसमें दो तार आएगा। इसी तरह हमने बीच का जो socket था वो दूसरा socket था एक्चुअली, इसको हमने पहले जोड़ लिया और दूसरा socket को अब हम, सॉरी पहला socket को हम अब जोड़ रहे हैं। पहला socket को भी हम जोड़ लिया, तीसरा में भी हम कनेक्ट कर लेंगे। ये सभी को हमने जोड़ लिया एक साथ, ये सभी ने कॉमन हिसाब से काम करेगा। तो अभी ये स्क्रू हम टाइट कर रहे हैं, अभी स्क्रू अभी टाइट कर दिया। अभी हम phase and neutral, neutral and phase का जो पॉइंट है नीचे में, इसमें कनेक्शन देगा। फ्रेंड्स आपको ध्यान में रखना चाहिए, जब भी आप लोग ये काम करेगा तो आपको पैरों में चप्पल होना चाहिए और ये टूल्स स्क्रू ड्राइवर तो आपको एक चाहिए, साथ में एक आपको टेस्टर भी होना चाहिए, क्योंकि टेस्टर से आप अच्छी तरह से लाइन का सप्लाई का बारे में भी आपको सही से मालूम कर सकेंगे। ये दूसरा socket से तीसरा socket तक भी हमने कनेक्शन कर लिया। ये स्क्रू हम लोग टाइट कर लेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रिक का जो, जो भी आप काम करेगा तो स्क्रू वगैरह सभी को ठीक से टाइट करना होता है, क्योंकि लूज कनेक्शन में स्पार्क होने का संभावना होता है, तो ये आपके लिए अनसेफ्टी माना जाएगा। तो इसीलिए आपको स्क्रू वगैरह ठीक से टाइट करना चाहिए।
तो अभी हम switch का ये जो पॉइंट है, switch का पॉइंट से कनेक्शन कर रहे हैं। पहला switch मैंने कनेक्शन कर दिया। हमने देखा ये जो socket है, socket का जो न्यूट्रल का पॉइंट था, हम सभी को, सभी न्यूट्रल पॉइंट को एक साथ जोड़ लिया। अभी जो switch का है, switch का भी हमने सभी को हम जोड़ लेंगे। पहला से दूसरा हमने जोड़ लिया, दूसरा से ये दूसरा पॉइंट से हमें दो तार हमने दे दिया क्योंकि वो कॉमन हो गया। तो दूसरा switch में दो तार दिया हूँ, तो दूसरा switch से एक्चुअली एक तार, एक वायर तीसरा switch में आएगा, इसलिए हाँ हमें दो वायर हमको डालना पड़ा। तो यहाँ में थर्ड switch तक भी ये वायर हमने कनेक्ट कर लिया है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप लोग ज़रूर इसको लाइक एंड शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसा वीडियो मैं हमेशा डालता रहता हूँ। आप लोग को ये डेली लाइफ में बहुत सा काम में आएगा। तो आप लोग अभी सभी ये वीडियो देखिए, लास्ट एंड तक देखिए, तभी आपको सारे स्टेप पता चलेगा। पहला switch से हम socket तक ये कनेक्शन दे रहा हूँ। ये हमारा पहला switch से socket तक कनेक्शन कर दिया। अभी स्क्रू हमने टाइट कर लिया हूँ। इसी तरह फ्रेंड्स हम दूसरे switch का भी कनेक्शन कर लेंगे। देखिए हम लोग अभी दूसरे switch को कनेक्शन करने जा रहे हैं। दूसरा का switch का भी कनेक्शन हमारा हो गया। switch का कनेक्शन हो गया तो अभी socket में इसका कनेक्ट करना पड़ेगा। अभी हम तीसरा switch में भी ऐसे कनेक्शन कर लेंगे। तो आप देखिए, ये आपको ये जो switch socket ये सब आपको बाज़ार में सब कुछ लूज़ मिल जाएगा। आपको ये रेडीमेड अगर ये एक्सटेंशन पर खरीदेगा, ये मेन वायर है, मेन वायर का तीन वायर देखिए, एक हरा, एक लाल, एक काला। ये हरा वाला ये है आपका आर्थिन का वायर। तो आर्थिन का जो वायर है, आर्थिन का पॉइंट में हम कनेक्ट कर देगा।
इस बॉक्स में यूज़ किया हुआ हर एक सामान आपको बाज़ार में लूज़ मिल जाएगा और वो सस्ता मिलेगा, लेकिन ये बॉक्स रेडीमेड लाने से आपको बहुत महंगा पड़ेगा, इसलिए ये घर में बनाना सही रहता है।
काला वाला का आपका होगा ये न्यूट्रल का पॉइंट और लाल वाला आपका फेस का है। तो काला वाला हमने न्यूट्रल का पॉइंट में कनेक्ट करेगा और लाल वाला switch में हमने कनेक्ट करेगा। ये switch से पहला switch में हम कनेक्ट करेगा इसको, लाल वाला को। ये ब्लैक वायर हमने ये न्यूट्रल के पॉइंट में डाल दिया है। तो स्क्रू हमने टाइट कर लिया। अभी इसको हम इसको पहला switch में ये कनेक्शन कैसे करेगा आप ध्यान से देखिए। अब ये वीडियो एंड तक देखिए तभी आपको हर स्टेप पता चलेगा, तभी आप परफेक्ट से ये काम कर सकेंगे। तो ये पहला switch में हमने ये वायर कनेक्ट कर लिया है।
ये फेस का कनेक्शन था, ये फेस का
कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। ये देखिए हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड ऐसे आप लोग पूरा बॉक्स का कनेक्शन कर सकेंगे। तो अब हम इसको टेस्ट करके देखेंगे ये कनेक्शन सही है या कहीं इसका फॉल्ट है, तो हम ये टेस्ट करके देखेंगे। यह टेस्ट के लिए हमने ये बल्ब लाया है। ये बल्ब को हम, ये हमारा पहले का एक दूसरा Extension Board था, वहाँ में हम लगा के टेस्ट करेंगे। ये जो
ये जो थ्री पिन है हमारा नया वाला बनाया वाला है ये बोर्ड का, ये थ्री पिन हम ये Extension Board में डाल लिया। उसमें हमने पहले से देखा है आपको कनेक्शन मिल रहा है, ये बल्ब जल रहा है, यानी इसका पावर सप्लाई मिल रहा है, ये बोर्ड में सप्लाई आ गया है। तो हम ये बल्ब से ये टेस्ट करेंगे। पहला वाला socket का हमने टेस्ट किया, पहला पॉइंट में, दूसरा पॉइंट में अभी टेस्ट किया, हाँ ये भी सही है, यानी पहला वाला socket सही है। दूसरे वाला में भी हमने ऐसे टेस्ट करेंगे, ये पहला वाला socket पॉइंट का हो गया, दूसरा वाला पॉइंट का भी मैंने कर लिया, तीसरा socket का ये पहला वाला पॉइंट ये और भी दूसरा दूसरे वाला पॉइंट में भी टेस्ट कर लिया, यानी हमारा ये सब बोर्ड सही है, इसमें कोई फॉल्ट नहीं। थैंक यू फ्रेंड्स, ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.